नमस्कार, welcome to our channel stock market wizards. आज HDFC AMC ने Q4 का रिजल्ट डिक्लेयर किया है एंड इस कंपनी ने जबरदस्त Q4 का रिजल्ट डिक्लेयर किया है। हाईएस्ट एवर रेवेन्यू रिकॉर्डेड, उसके साथ recorded highest EBIT margin in last 3 year. And जिस टाइप का रिजल्ट अभी इस कंपनी अभी शो कर रहा है, प्रोबेबिलिटी हाई है कि इस रिजल्ट को काल मार्केट यहाँ पे welcome कर सकता है। तो किस टाइप का प्राइस सेटअप शो कर रहा है एंड किस टाइप का मूवमेंट आ सकता है, डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप stockmarketwizards चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर अब हम क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे तो देखिए ऑपरेटिंग रेवेन्यू में 3.6% का जंप देखने को मिल रहा है, ईबिट में 5.9% का जंप देखने को मिल रहा है, पैट 10.8% का जंप देखने को मिल रहा है। अगर अब हम ईयर टू ईयर बेसिस के ऊपर देखेंगे, ऑपरेटिंग रेवेन्यू में यहाँ पे 28% 6% का जंप, ईबिट में 32.2% का जंप एंड यहाँ पे पैट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 43.8% का जंप देखने को मिल रहा है। सारा पैरामीटर यहाँ पे स्ट्रॉन्ग शो कर रहा है एंड इस रिजल्ट को काल मार्केट यहाँ पे welcome करेगा। अगर आपके पास स्टॉक है, आपको होल्ड करना चाहिए एंड फ्रेश एंट्री कैसे कर सकते हैं, अभी जाकर चार्ट में एनालिसिस करेंगे। अभी हम चलते हैं चार्ट के ऊपर। जैसे कि आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है, ओपन है HDFC AMC का। टाइम फ्रेम सिलेक्ट हुआ है वीकली। इस ब्लू लाइन के ऊपर फोकस कीजिएगा। देखिए प्राइस के लिए जो ब्लू लाइन था एक मेजर सपोर्ट था एंड एग्जैक्टली देखिए प्राइस यहाँ पे एक डबल बॉटम पैटर्न कंस्ट्रक्शन किया, उसके बाद ए अप ट्रेंड एस्टेब्लिश हुआ है। जैसे कि हम मल्टीपल टाइम एनालिसिस किए कि अगर किसी भी स्टॉक का प्राइस उसका मल्टी ईयर का हाई को डायरेक्ट ब्रेक करता है, वहां से प्राइस कंसोलिडेशन कर लेता है। वो टाइम वाइज हो सकता है या प्राइस वाइज हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस के लिए था लाइफ हाई, उसी लेवल को जाकर प्राइस यहाँ पे डायरेक्ट हिट किया। हिट करने के बाद देखिए लास्ट 2 मंथ से प्राइस यहाँ पे एक रेंज के अंदर कंसोलिडेशन हो रहा है। अगर अभी हम एक डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे, डेली टाइम फ्रेम में देखिए प्राइस यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड चैनल को फॉलो कर रहा है। अगर कल यहाँ पे प्राइस इस डाउन ट्रेंड चैनल को ब्रेकआउट कर देगा तो आने वाले टाइम में यहाँ पे प्राइस लाइफ हाई को ब्रेक करने के बाद फर्दर कंटिन्यूएशन मूव आ सकता है। इसलिए क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, कल ओपनिंग से ज्यादा क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। अगर स्टॉक का प्राइस यहाँ पे 3860 इस लेवल के ऊपर इस रेंज को ब्रेकआउट करके क्लोजिंग कर लेता है, उसी केस में यहाँ पे फर्दर अप मूवमेंट आ सकता है, नहीं तो गैप अप के साथ पुल बैक कर सकता है और थोड़ा टाइम करेक्शन हो सकता है। जैसे कि प्राइस जो है ना हमेशा से फ्यूचर को डिस्काउंट करके चलता है एंड इस रिजल्ट को शायद प्राइस इस मूव के साथ यहाँ पे डिस्काउंट कर चुका होगा। इसलिए जो नेक्स्ट ट्रेडिंग डे है ना, क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। और ओपनिंग करने के बाद नीचे आ जाएगा ना, आपको फिर से वेट करना पड़ेगा नेक्स्ट स्ट्रक्चर का। लाइफ हाई के आसपास प्राइस एक डाउन ट्रेंड चैनल को फॉलो कर रहा है। अगर इस डाउन ट्रेंड चैनल को ब्रेकआउट करके 3860 के ऊपर क्लोजिंग होता है, नेक्स्ट टारगेट क्या बनेगा, अभी हम यूज करेंगे फिबोनाची एक्सटेंशन को। उसी केस में जो प्रीवियस स्विंग लो यहाँ पे बन रहा है डेली टाइम फ्रेम का, डेली टाइम फ्रेम का यहाँ पे हम स्टॉप लॉस को या एग्जिट पॉइंट को डिसाइड कर सकते हैं। अगर टारगेट मेजर करेंगे, इसलिए मैं अभी वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर चलता हूँ एंड फिबोनाची एक्सटेंशन को प्लॉट कर लेता हूँ, क्योंकि लाइफ हाई के ऊपर कोई भी सप्लाई डिमांड लेवल अवेलेबल नहीं होता है एंड वहां पे टारगेट मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं फिबोनाची एक्सटेंशन को। जो शॉर्ट टाइम फ्रेम का टारगेट बनेगा 4400 का, जो कि फिबो लेवल बन रहा है 1.618, और जो सेकंड टारगेट बनेगा 2.618 6139 का। प्रोबेबिलिटी हाई है कि आने वाले टाइम में इस दोनों टारगेट को टेस्ट कर सकता है, लेकिन नेक्स्ट ट्रेडिंग डे का क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, ओपनिंग इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि पॉजिटिव रिजल्ट के साथ स्टॉक का प्राइस शायद गैप अप हो सकता है, लेकिन वहां पे सस्टेन करने के लिए क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, नहीं तो प्राइस पुल बैक करके और थोड़ा टाइम वाइज करेक्शन करेगा, उसके बाद मूवमेंट दे सकता है। लेकिन स्टॉक को होल्ड करना चाहिए, फ्रेश एंट्री करने के लिए क्लोजिंग का वेट करना चाहिए। मैं आशा करता हूं हमेशा से तो क्वांटिटी को मैनेज करना होगा। मैं आशा करता हूं आप डिटेल्स एनालिसिस समझ पा रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।